नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। साथियों ssc gd exam 2023 का आंसर की जो है डाउनलोड हो चुका है, लेकिन चेक करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। आपने क्रोम ब्राउजर से भी देख लिया, आपके फ़ोन में जो इंटरनेट खुद का एक ब्राउजर होता है उससे भी चेक कर कर देख लिया, ओपेरा मिनी से, ओपेरा मिनी से भी आपका नहीं हो रहा है, इसके अलावा मोजिला फायरफॉक्स से भी नहीं हो रहा है। तो कौन सा वो वेब ब्राउजर है जिससे आप अपना आंसर की आज चेक कर सकते हैं, मैं आपको लाइव करके अभी दिखाऊंगा। इसके अलावा कौन सा प्रॉब्लम अभी अभी तुरंत अभी इस टाइम का अपडेट है कि अभी जब आप अपना पासवर्ड यहां पर रोल नंबर और अपना पासवर्ड डाल रहे हो तो क्या इशू आपको फेस करना पड़ रहा है और किस टाइम पर आपको अपना 100% आसानी से रियल आपका आंसर की आप डाउनलोड कर सकते हो, मैं सारा सब कुछ बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि कौन सा वो वेब ब्राउजर है जहां से आप आसानी से अपना आंसर की चेक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको बता दें करना क्या है। तो साथियों प्ले स्टोर आपको ओपन करना है आपके फ़ोन में। देखिए जैसे ही आप प्ले स्टोर ओपन करते हैं, यहाँ पर सर्च वाला जो ऑप्शन होता है, यहाँ पर आपको सर्च करना है HTML website inspector. ठीक है, इसको जैसे ही आप ओपन करोगे इसको डाउनलोड कर लेना। मैंने यहाँ पर जो है डाउनलोड कर रखा है, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे ही डाउनलोड करोगे ना आप, तो यहाँ पर इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा साथियों। उसके बाद आपको करना क्या है कि ये जो यहाँ पर जो ये जो खाली जगह है, यहाँ पर आपको लिंक तो सरकारी रिजल्ट से भी मिल जाएगा, या तो आपके पास जो लिंक है ऑलरेडी जिस लिंक से सब कोई क्लिक कर रहे हैं उस लिंक को यहाँ पर आप ऐसे कॉपी यहाँ पर दबा के लॉन्ग प्रेस करना और पेस्ट कर देना। जैसे ही पेस्ट करोगे ना तो पेस्ट पेस्ट करने के बाद ये वाला जो एरो होता है नीचे कीबोर्ड में, यहाँ पर नीचे में यहाँ आप देख सकते हैं ये वाला, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे साथियों सबसे ऊपर कैंडिडेट लॉगिन का आपका ये ऑप्शन आ जाएगा। ये ऊपर वाले जो ये वाला ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे साथियों आपके सामने ये वाला पेज खुल के आ जाएगा। ठीक है, ये लिंक वाला, यहाँ पर आपको अपना जो एडमिट कार्ड में आपका रोल नंबर है वो डालना है और यहाँ पर जो आपने पासवर्ड बनाया है वो डालना है। चलिए एक बार हम यहाँ पर डाउनलोड डाल के देख लेते हैं कि क्या आ रहा है। चलिए देख लेते हैं। तो साथियों आप लोग देख सकते हैं यहाँ मैंने रोल नंबर और पासवर्ड जो आपने बनाया है वो मैंने यहाँ पर फिल कर दिया है। उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है कि यहाँ जो लॉगिन वाला ऑप्शन है यहाँ पर आपको लॉगिन कर देना है। तो चलिए लॉगिन कर लेते हैं। तो अभी जब इसको आप लॉगिन करोगे ना तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखकर आएगा और यहाँ पर लिखा हुआ यह है कि the login to form will be available only between, आज 18 तारीख है, 18/2/2023 का यहाँ पर देखिए 15 लिखा हुआ है और 45 मिनट। इसका मतलब यह है कि तीन बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर आप 25 तारीख तक जो है आप आंसर की चेक कर सकते हैं। 25 तारीख के सत्रह यहाँ पर सेवेंटीन आवर्स लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है कि पाँच बजे तक, ठीक है। तो साथियों अभी जो आपका रियल लिंक है वो आपका तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर आपको अवेलेबल होगा और आप जो है उसको 25 तारीख को शाम, शाम में जो है पाँच बजे तक आप इसको चेक कर सकते हैं। अभी का प्रॉब्लम ये है। अब देखिए यहाँ पर अगर आ गया और फिर से अगर आपके सामने जो है देखिए अभी आप लोग जब यहाँ पर लिंक अपना रोल नंबर और पासवर्ड डाल रहे थे तो यहाँ पर आपको केवल डिटेल्स शो हो रहा था, तो डिटेल्स शो हो रहा था और आपको यहाँ पर जो है जिस तरह से एच टी एम एल वाला सोर्स है, एडिट सोर्स पेज वो वाला ऑप्शन नहीं आ रहा था। लेकिन ये जो ब्राउजर है यहाँ पर देखिए जैसे ही आप ये ऊपर वाला जो ये थ्री लाइन है इस पर क्लिक करते हैं तो ऊपर करते हैं तो यहाँ पर देखिए नीचे एडिट पेज सोर्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो एडिट पेज सोर्स वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है साथियों एच टी टी पी। तो एच टी टी पी पे आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करते हैं, सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, ठीक है। तो देखिएगा एच टी टी पी पी आप जैसे ही सर्च करोगे तो नीचे पहले तो आपका जो लिंक है, कौन सा लिंक आपको कॉपी करना है ध्यान से सुनिएगा। पहले आपका एच टी टी पी लिखा होना चाहिए और लास्ट में जो है आपका एच टी एम एल होना चाहिए, ठीक है। तो ये वाला जो लिंक आपको मिलेगा उस लिंक को कॉपी करके जैसे ही मान लेते हैं कि मैं आपको एग्जांपल के तौर पर दिखा रहा हूं क्योंकि अभी वो चीज़ हो नहीं रहा है, क्योंकि साथियों अभी जो है साइट अभी आपका बंद कर दिया गया है और तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर हो सकता है कि ये सब झमेला आपको ना करना पड़े, डायरेक्ट आपके सामने आपका आंसर की डाउनलोड हो जाए। लेकिन अगर नहीं हो तो फिर क्या करना है कि आपको देखना है कि कहाँ से एच टी टी पी शुरू होना है और कहाँ पर लास्ट में एच टी एम एल है, ठीक है। तो उसको आप इसे इस तरह से सिंपली यहाँ पर प्रेस करना और कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद जो है ऐसे कॉपी करना, उसके बाद आप साथियों आपका जो पेज है, ठीक है, जहां पर आप सर्च किए थे ये वाला जो लिंक आप सर्च किए थे उस लिंक को आप यहां से हटा देना, ऐसे करके इसको जो है आप यहां से रिमूव कर देना इस, इस लिंक को। और इस लिंक को हटाने के बाद जो है जो लिंक अभी आप कॉपी किए थे उस लिंक को यहाँ पेस्ट कर देना। ऐसे यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना और उसको जो है पेस्ट कर देना। जैसे ही पेस्ट कर दोगे आपके सामने जो है साथियों आपका आंसर की डाउनलोड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता रहा हूँ कि ये जो है ऐसे ही जो देखिए लिंक जो है पहले से ही एक्टिवेट था, तो हो सकता है कि एसएससी जो है अपना आंसर की अपलोड कर, कर रहे थे उस टाइम। और देखिए हिंदुस्तानी है ना हम लोग, और इंडिया में जुगाड़ लगाने वालों की कमी नहीं है। अभी तक जो रिजल्ट चेक हो रहा था वो केवल जुगाड़ लगाकर ही सब कोई चेक कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर जब ये लिख दिया है कि तीन बजकर पैंतालीस मिनट से आप जो है पच्चीस तारीख के शाम में पाँच बजे तक डाउनलोड कर सकते हैं, तो मेरा ये अनुमान है कि आपका तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर आपको ये सब झमेला नहीं करना पड़ेगा, आपका सीधे सीधे जो है आपका आंसर की डाउनलोड हो जाएगा। और अगर झमेला करना पड़े तो मैंने आपको बताया कि कौन सा वो वेब ब्राउजर है, कैसे करके आप जो है एच टी एम एल एडिट पेज सोर्स से आप अपना आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों काफ़ी मेहनत के बाद जो है मैंने ये वीडियो आपको आपके लिए बनाया है, काफ़ी जांच पड़ताल करने के बाद। तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना। आपको बता दें साथियों एसएससी एमटीएस की तैयारी चैनल पर बिल्कुल डेली हो रही है, डेली क्लासेस हो रही हैं, डेली तीन वीडियोस आपके टाइम टू टाइम अपलोड हो ही रहे हैं। तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिए। अगर आपको नौकरी चाहिए, बिल्कुल पहले भी नौकरी दिलवाए हैं और आगे भी आपको नौकरी दिलवाएंगे। बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन करके रखना और जितनी भी वीडियोस आएंगे सारे वीडियोस का आपको देखना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। और साथियों और एक चीज़ आपको बता दें कि कट ऑफ, ठीक है, देखिए कट ऑफ जो है, कट ऑफ आपका क्या रहने वाला है इस बार। तो कट ऑफ साथियों देखिए आप यहाँ पर 45 से लेकर 55 मार्क्स, ठीक है, जिनका भी बनेगा, ये मैं SC ST OBC general EWS सभी के लिए बता रहा हूं, ठीक है। मिनिमम 45 और अधिकतम आपका 55 मार्क्स होना चाहिए तो आपका 100% सिलेक्शन होगा। मतलब कि ये मार्क्स नहीं है, इतने क्वेश्चन आपके करेक्ट होने चाहिए, ठीक है। मार्क्स तो आपका चलिए ठीक है कि आपका एक मार्क्स एक एक क्वेश्चन सही करने पे आपको जो है दो मार्क्स मिलता है, ठीक है, लेकिन इतने क्वेश्चन आपके करेक्ट होने चाहिए। आगे की जानकारी आपको बताएंगे, सभी आप लोग आंसर की चेक कर लीजिए और अगर मिला लिया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।